हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पाली जिल्ले में मौसम की लंभी बेरुखी के बाद मंगलवाच से जिल्ले में एक बार फिर मौनसुन के बादर महरवान होते दिखाई दे रहे है यहाँ बारिश ऐसे वक्त में आई है जब पूरे जिल्ले में खेतों में खड़ी मूंग वा तिल की फसले चोपट होने की कगारव पहुझ गई थी इस बारिश से हलाकि जिल्ले के खाली पड़े बानव तलावों को तो राहत नहीं मिल पाएगी लेकिन खेतों में खड़ी फसलों को जरूर राहत प्रदान करेगी मौसम विज्यानिकों की माने तो लंबे इंतजार के बाद 30 ओगस तक जिल्ले में मौसम के बादर सक्रियर रहने की बात कही जा रही है और अगर यहां बादर डावों की मुताबिक जंकर बरसते है तो जिल्ले के जवाई बानसाइत प्रमुक बानव तलावों में भी पाणी आने की उमेद कायम रह पाएगी वरना मौसम की बेरुकी के चलते आने वाले दीनों में जिल्ले को एक बार सिर पेजल संकर से सामना करना पड़ेगा जिल्ले के गोड़वा शेतर के कुछ भागों को छोड़ कर अभी कही भी मौसम के दो महा बिते जाने के बाद भी जमाजम बारिश नहीं हुई है जिसके चलते प्रशासन के माते पर आने वाले भविश्य की चिंता की लखिरे दिखाई दे रही है साथ ही किसान भी चिंती थे हाला कि आज शुरू हुई बारिश से जहां गर्मी से लोगों को राहत मिली है वही पुरे सावन मास में पहली बार मौसुन के बादर बरस्ते दिखाई दे रहे है पाली से जागरूट टीवी की रिपोर्ट